गुड मॉर्निंग एवरीवन, एक नई वीडियो लेके आपके सामने हाजिर हैं दोस्तों। आज अगर बात की जाए मार्केट की और मीम कॉइन की और ट्विटर पर क्या अपडेट्स है, तो सबसे पहले बात की जाए यहाँ पे हाल्विंग को लेके, जो डे रिमेनिंग यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं कॉइन मार्केट कैप पे कितने डे दिखा रहे हैं, सिक्सटी फाइव, तो सिक्सटी डे फाइव डे यहाँ पे हाल्विंग को लेके रिमाइनिंग में दिखाए जा रहे हैं। और वहीं पे बीटीसी कॉइन की प्राइस की बात करें दोस्तों, फोर्टी सेवन सैंतालीस हज़ार दो सौ पचपन पे प्राइस पहुंच चुका है। लगभग ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर साढ़े चार परसेंट के आसपास बूस्ट और सेवन डेज के अंदर लगभग साढ़े नौ परसेंट के आसपास बूस्ट इसके अंदर देखने को मिल रहा है। वहीं पे दोस्तों SHIBA INU coin की बात की जाए तो यहाँ भी ग्रीनरी लौट आई है, 94 की सीरीज आ चुकी है, काफ़ी ग्राफ अच्छा दिखाई दे रहा है, दो से तीन परसेंट के आसपास बूस्ट दिखाई दे रहा है। ट्रेडिंग वॉल्यूम अभी भी डाउन में बनी हुई ग्यारह परसेंट के आसपास। वहीं पे DOGE COIN की बात की जाए तो यहाँ पे भी 81 की सीरीज आती हुई नजर आ रही है। और वहीं पे दोस्तों बात करें FLOKI INU COIN की, जिसको मैं लगातार रेकमेंड करता रहता हूँ और आपके सामने है, अभी दो परसेंट SHIBA INU COIN ऊपर गया है और यहाँ पे आप देखोगे आठ से नौ परसेंट का बूस्ट है, लेकिन जब ग्राफ देखोगे तो कम से कम पंद्रह परसेंट के आसपास ये पहुँच गया था। तो ये कॉइन सबसे अच्छा रिटर्न देने वाला कॉइन इस साल का बन सकता है, ऐसा मेरा मानना है। तो चलते हैं दोस्तों ट्विटर पे क्या अपडेट्स है वो भी जान लीजिए, लेकिन उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है भाई, मुझे सपोर्ट कीजिए, चैनल को कर लें भाई सब्सक्राइब, ताकि लगातार आपको ऐसी अपडेट्स वीडियो crypto की सभी मिलती रहे। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए करो। आ, सबसे पहला जो ट्वीट निकल के सामने यहाँ पे अच्छा, आ, जो ट्वीट निकल के सामने आया है, BlackRock and Fidelity now hold एक लाख इक्यावन हज़ार नौ सौ पचास बिटकॉइन। इतनी बड़ी संख्या में दो ही बड़े जो दिग्गज है वो होल्ड कर रहे हैं। लगभग इनकी जो वॉल्यूम है सात पॉइंट सोलह बिलियन डॉलर। तो जो बड़े लेवल के होल्डिंग यहाँ पे बनी हुई है दोस्तों, कह सकते हैं कि बड़े लेवल के ही कमाई भी इनकी बड़े लेवल की होने वाली है। तो कहीं ना कहीं बड़ी होल्डिंग है ब्लैक रॉक के पास। और अगला ट्वीट है दोस्तों, जस्ट इन अड़तालीस हज़ार सेवन हॉर्स पहले बिटकॉइन ने अड़तालीस हज़ार को क्रॉस किया था। दोबारा से प्राइस नीचे आया, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं। I hope शाम तक कि आपको फोर्टी एट थाउजेंड से पार नजर आ सकता है बिटकॉइन। अगला ट्वीट है, bit BTC climbs about forty eight thousand, why is bitcoin up today. आपको क्या लगता है दोस्तों आज कितना प्राइस इसका बढ़ सकता है? तो बढ़ सकता है दोस्तों, मेरा मानना है कि शाम तक फोर्टी एट को ये क्रॉस कर सकता है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगला ट्वीट है दोस्तों, अठारह days ago Jim Cramer said bitcoin is unlikely to find its footing. तो इन्होंने कहा था अठारह दिन पहले, जिम क्रेमर एक बड़ी हस्ती है, जिन्होंने कहा था कि बिटकॉइन की जो जड़ें हैं वो यहाँ पे मजबूत नज़र नहीं आ रही है, जमने वाली नहीं है, ऐसा कुछ कहा था। तो उस दिन से अठारह ही दिन हुए उस बात को कहे हुए को, और बिटकॉइन बीस परसेंट बढ़ गया उसके बाद। मतलब इस पर कोई भी अनुमान या फिर कोई बड़ा विशेषज्ञ भी अगर बात ये कह रहा है कि बिटकॉइन अब ख़त्म हो चुका है, इसको छोड़ के आप निकल जाओ या Crypto currency ख़त्म हो रही है, तो कहीं ना कहीं उसी टाइम ये चीज़ देखने को मिल रही है। क्योंकि बिटकॉइन दोस्तों एक ऐसी चीज़ है, ऐसा कॉइन है ऐसा जो पूरी क्रिप्टो मार्केट को चलाता है, ये सब आपको पता है। लेकिन बिटकॉइन को लाइटली जो लोग लेते हैं वो हमेशा ही देखते ही रह जाते हैं, क्योंकि इसका प्राइस तो भाई बढ़ना होता है हर चार साल बाद। साइकिल का चक्का जो है वो जैसे घूमता है उसी तरीके से इसका प्राइस भी हर चार साल बाद घूमता है। आप 2011 से लेके इसकी पूरी हिस्ट्री देख सकते हो। तो प्राइस तो इसका बढ़ना है। इस साल ऑल टाइम हो ही नहीं, हाई नहीं लगा पाएगा तो नेक्स्ट ईयर जनवरी फरवरी मार्च के अंदर आपको ऑल टाइम हाई लगाता हुआ नजर आ सकता है। लेकिन इस साल भी जो अनुमान लगा रहे हैं लोग वो तो बहुत ऊपर तक सोच रहे हैं कि इसका प्राइस कम से कम एक लाख डॉलर के आसपास भी देखने को मिल सकता है और उससे ऊपर जाने की उम्मीदें भी यहाँ पे बनी हुई है, क्योंकि हाल्विंग भी दोस्तों काफ़ी टाइम बाद आ रही है, तो हाल्विंग इसी साल होने वाली है, तो इसका भी इम्पैक्ट प्राइस पे तो ज़रूर बढ़ने वाला है। तो ये थी दोस्तों आज की अपडेट्स। वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक शेयर कीजिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.